हेलो दोस्तों, आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है chudail को कौन बचाएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं chudail को कौन बचाएगा की कहानी। बहुत पुरानी बात है, शैतानपुर में नीलम नाम की एक चुड़ैल रहती थी। नीलम के दोनों हाथ सोने से बने थे, साथ ही उसके दोनों हाथों से ढेर सारे सोने के सिक्के भी बाहर निकलते थे। नीलम अपनी शक्ति का इस्तेमाल हमेशा जंगल के आसपास रहने वाले गरीब लोगों की मदद के लिए किया करती थी। नीलम, तेरी इस तरह इंसानों के बीच जाना ठीक नहीं है। सभी इंसान एक जैसे नहीं होते। इंसानों में आधे से ज़्यादा लोग लालची और धोखेबाज होते हैं। तेरी सच्चाई की आदत एक दिन तुझे बड़ी मुसीबत में फंसा देगी। नहीं अनीता चुड़ैल, मैं तुम्हारी बात से सहमत नहीं हूँ। मेरा मानना है कि अगर हम अच्छे काम करते हैं तो हमें उसका फल भी अच्छा ही मिलता है और सारी बुराइयाँ हमसे दूर रहती हैं। इसीलिए मैं लोगों की भलाई का काम मरते दम तक करती रहूँगी। इतना कहकर नीलम चुड़ैल हवा में उड़ती हुई वहां से चली जाती है। थोड़ी देर के बाद नीलम चुड़ैल एक नदी के पास पहुंच जाती है। उस नदी के किनारे एक लड़की आत्महत्या करने के लिए खड़ी थी। अरे ये क्या लगता है, ये लड़की यहाँ अपने जीवन का अंत करने आई है। मुझे तुरंत जाकर इसे बचाना होगा। उसके बाद नीलम चुड़ैल लड़की के पास पहुंच जाती है। आखिर तुम्हें ऐसी क्या परेशानी है कि जो तुम आत्महत्या करने आ गई? मेरी सास बहुत लालची है। वो मुझे अपने मायके से ढेर सारे पैसे लाने के लिए परेशान करती है। इतना ही नहीं, वो रोज़ गरम चिमटे से मेरे हाथों को जलाती है। अपने सास के अत्याचार से मैं तंग आ चुकी हूँ, इसीलिए मैंने आत्महत्या करने का फैसला किया है। आत्महत्या करना पाप है, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारी सारी परेशानी दूर कर दूंगी। उसके बाद नीलम चुड़ैल अपने हाथों से वहां ढेर सारे सोने के सिक्के निकालने लगती है। देखते ही देखते वहां ढेर सारे सोने के सिक्के जमा हो जाते हैं। अब तुम इन सोने के सिक्कों के जरिए अपनी लालची सास को अपने इशारों पर नचा सकती हो। आज के बाद तुम्हारी सास दुम हिलाती हुई तुम्हारे आगे पीछे घूमेगी। अरे वाह, ये तो तुमने कमाल कर दिया। एक ही झटके में मेरी सारी परेशानी दूर हो गई। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया चुड़ैल जी, सच में तुम बहुत अच्छी हो।
उसके बाद वो लड़की सारे सोने के सिक्के लेकर अपने घर चली जाती है। उस दुखी लड़की की मदद करके नीलम चुड़ैल को बहुत खुशी होती है। इस तरह एक दिन नीलम चुड़ैल एक गांव की ओर जा रही थी। तभी रास्ते में कुएं के पास उसे दो लड़कियां रोती हुई दिखाई देती हैं। क्या हुआ, तुम दोनों यहाँ बैठकर क्यों रो रही हो? हमारा छोटा भाई इस गहरे कुएं के अंदर गिर गया है, अगर जल्दी से उसे बाहर नहीं निकाला गया तो उसकी मौत हो जाएगी। चिंता मत करो, मैं अभी कुएं के अंदर उतरकर तुम्हारे भाई को बाहर ले आती हूँ। इतना कहकर नीलम चुड़ैल कुएं के पास पहुंच जाती है, लेकिन तभी वो दोनों लड़कियां पीछे से धक्का देकर चुड़ैल को कुएं के अंदर गिरा देती हैं। फिर वो दोनों लड़कियां जोर-जोर से हंसने लगती हैं। चल जल्दी से माँ को फोन करके बता दे कि हमने नीलम चुड़ैल को पकड़ लिया है। ये सुनकर नीलम समझ जाती है कि उसके साथ धोखा हुआ है। ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, मैं अभी बाहर निकलकर तुम दोनों को सबक सिखाऊंगी। लेकिन तभी वो दोनों लड़कियां कुएं के अंदर एक जादुई रस्सी फेंक देती हैं और अगले ही पल वो जादुई रस्सी नीलम चुड़ैल को पूरी तरह जकड़ लेती है। तभी वहां उन दोनों लड़कियों की तांत्रिक माँ पहुंच जाती है। शाबाश मेरी लड़कियों, तुमने इस चुड़ैल को कब्जे में लेकर बहुत बड़ा काम किया है। अब मैं चुड़ैल के दोनों सोने के जादुई हाथों को काट कर तुम दोनों के शरीर में जोड़कर तुम्हें शक्तिशाली बना दूंगी। इतना कहकर तांत्रिक औरत अपनी तलवार बाहर निकाल लेती है, लेकिन तभी वहां नीलम की सहेली अनीता चुड़ैल आ जाती है। अनीता चुड़ैल उन तीनों की आंखों में Bhutiya मिर्च डाल देती है, जिससे वो तीनों दर्द के मारे तड़पने लगते हैं। हाय माँ, मर गई रे, मेरी आंख जल रही है, अरे कोई पानी दो, अरे कोई मुझे बचाओ। इस चुड़ैल की सहेली तो बहुत खतरनाक है, हमें इसे नहीं जीत पाएंगे, चलो भागो यहाँ से। फिर वो तीनों डर के वहां से भाग जाते हैं। उसके बाद अनीता नीलम चुड़ैल की रस्सियां काटकर उसे आजाद कर देती है। देख लिया ना नीलम, मैंने तुझे कहा था ना कि सभी इंसान एक जैसे नहीं होते, इसीलिए आज के बाद तू कभी किसी इंसान पर इस तरह आंख मूंद कर भरोसा मत करना।
हाँ, तूने सही कहा, आज के बाद मैं ऐसी गलती दोबारा नहीं करूँगी। फिर दोनों सहेलियां वापस अपने जंगल चली जाती हैं। उस दिन के बाद से नीलम चुड़ैल पूरी तरह सतर्क हो जाती है। तो आपने देखा दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि लोगों की मदद करना अच्छी बात है, लेकिन दुनिया में सच्चे और धोखेबाज दोनों तरह के लोग पाए जाते हैं, इसीलिए हमें हमेशा सतर्क रहना चाहिए। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और हाँ दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कहानी कैसी लगी।